2022 में बिहार के सरकारी स्कूल में जो एग्जाम चल रहा है उसमें आपके सेवेंथ क्लास का जो परीक्षा होने जा रहा है 25 मार्च से, उस एग्जाम का question paper पहले ही आपके लिए इस चैनल पे उपलब्ध कराया जा रहा है एक एक विषय का। पिछले क्लास में मैं आपको सामाजिक विज्ञान का question paper बताया था कि उसका सही उत्तर क्या होगा। इस साल आप जानते हैं 2019 से 2020 के ही question paper पर आपके 2022 का एग्जाम हो रहा है, तो ओरिजिनल question paper है। अगर आप भी बिहार के सरकारी स्कूल से class 7th के एग्जाम देंगे, आपका एग्जाम जो 25 मार्च से शुरू होगा, तो उसके लिए हिंदी विषय का प्रश्न पत्र और उसके सही उत्तर की चर्चा करेंगे। पीछे मैं सामाजिक विज्ञान का भी चर्चा कर चुका हूं। इसी तरह अगर आप लोग वीडियो को लाइक करते हैं, अपने दोस्त मित्र के पास जो भी सेवेंथ का एग्जाम देने वाले हैं उनके पास सभी क्लासेस को शेयर करते हैं, तो एक एक करके हम लोग सभी विषय का question paper with answer इस चैनल पे अपलोड कर देंगे, ताकि पहले से भी पर्याप्त समय है तो आप वीडियो को देखकर याद करके जा सकते हैं। तो मैं अभी की इस वीडियो में हिंदी के प्रश्न पत्र का पूरा उत्तर आपको समझाऊंगा, उसके साथ साथ इसका पीडीएफ आप समझ रहे हैं, जैसे बुक जैसा आप पढ़ते हैं वैसे इसको डाउनलोड करने के बारे में मैं बताऊंगा कैसे आप इसे डाउनलोड करके भी याद कर सकते हैं। तो इसी रूप में आपको प्रश्न पत्र मिलेगा। यहाँ पे आपको कैसे सभी जानकारी भरना है मैं पिछले क्लास में आपको बताया था, तो चैनल को सब्सक्राइब करके उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, सामाजिक विज्ञान वाला वीडियो इसी चैनल पे सभी वीडियो आएगा, तो सब्सक्राइब करके रखिए। इस क्लास को लाइक कर दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हिंदी का प्रश्न पत्र बिल्कुल ओरिजिनल प्रश्न पत्र है, यही प्रश्न पत्र आपको एग्जाम में मिलेगा। यहाँ पे पहला प्रश्न क्या कह रहा है कि दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर के सामने सही का चिन्ह लगाइए। इसमें से जो सही उत्तर आपको लग रहा है उसका ये एमसीक्यू अर्थात कि मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चन है, इसमें सही का चिन्ह लगाना है। 10 अंक का प्रश्न है। यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न आपके बुक से है, कह रहा है बाबू कुंवर सिंह ने किन दो स्थानों के बीच सुरंग का निर्माण करवाया था। तो आपके बुक में लिखा गया है कि बाबू कुंवर सिंह जो थे वो जगदीशपुर और आरा के बीच में सुरंग का निर्माण कराए थे, क्योंकि वहां से वो कभी-कभी जब युद्ध के स्थिति में वहां से जगदीशपुर से आरा सुरंग के माध्यम से आते जाते थे। तो ऑप्शन का रट लीजिएगा, जगदीशपुर और आरा के बीच सुरंग का निर्माण हुआ था। दूसरे नंबर प्रश्न की बात करते हैं। प्रश्न कह रहा है पुष्प की अभिलाषा में मैं शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है। जो पुष्प की अभिलाषा आपका चैप्टर है, जो कविता है, उस कविता में बार बार बोला जा रहा है कि चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूथा जाऊं। तो चाह नहीं मैं, तो मैं किसके लिए आया है, तो फूल की चाह नहीं है तो पुष्प के लिए आया है, तो ऑप्शन घ। अभी आप ध्यान से समझिए कैसे आपको उत्तर बनाना है। अभी मैं इसका डाउनलोड करने के बारे में बता दूंगा, तो वहां से डाउनलोड करके आप याद कर लीजिएगा उत्तर के साथ। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा नंबर प्रश्न कह रहा है हिमसुक एक नाम है। हिमसुक किसका नाम है, तो हिमसुक एक आप जानते हैं राजा का तोता था, तो तोता का मतलब क्या था, पक्षी था, तो ऑप्शन ग रटते चलिएगा, हिमसुक एक नाम है तो पक्षी का। आगे बढ़ते हैं, चौथे नंबर प्रश्न की बात करते हैं। चौथा नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है हुएन सांग कहाँ के रहने वाले थे। तो हुएन सांग के बारे में भी आपके बुक में पढ़ना है, तो ये आप चीन के जानते हैं रहने वाले थे, तो ऑप्शन क इसका सही आंसर है।
अब देखिए पांच नंबर प्रश्न आपसे क्या पूछा गया, ध्यान से प्रश्न को समझिएगा। ओरिजिनल प्रश्न पत्र आपके लिए इतना दिन पहले उपलब्ध कराया जा रहा है तो प्रश्न पत्र को समझ लेना है। सभी विषय का आएगा तो चैनल को अगर आप सब्सक्राइब करके रखते हैं तो आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा और आप एक एक प्रश्न को तैयार करके जाएंगे तो आपको पूरा का पूरा अंक मिलेगा। कह रहा है नचिकेता यमराज से किस तरह के रहस्य जानना चाहता था? तो नचिकेता जो है वो यमराज से आत्मा का रहस्य जानना चाहता था, तो ऑप्शन क इसका सही आंसर आपको कर देना है। चलिए पहला प्रश्न आपका दस अंक मिल जाएगा, इतना आप सॉल्व कर दीजिएगा, प्रश्न पे ही आपको सॉल्व करना है। तो तब आगे दस अंक का है ये भरने वाला प्रश्न। दूसरा नंबर प्रश्न कह रहा है कि अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखिए। यहाँ पे मैं पहले से लिख दिया उत्तर, ये आपको भरना पड़ेगा एग्जाम में, यहाँ पे इसी तरह लिखिएगा। पहला कह रहा है कि जो पिता की भक्ति करता है उसे हम बोलते हैं पितृभक्त। आगे नेक्स्ट प्रश्न है, कह रहा है जो सब कुछ जानता है उसके लिए एक शब्द क्या होगा? सर्वज्ञाता या सर्वज्ञ। ये आपके बुक से, इसलिए मैं बुक का ही उत्तर यहाँ पे बता रहा हूं ताकि आपको पूरा का पूरा अंक मिले। नेक्स्ट कह रहा है जिसने आत्मा का रहस्य जान लिया उसे हम कहते हैं आत्मज्ञानी। ये सभी नचिकेता वाले चैप्टर में अगर आप पढ़े होंगे तो व्याकरण खंड का प्रश्न है। कह रहा है जिसने दृढ़ निश्चय कर लिया उसे हम बोलते हैं दृढ़ निश्चयी। जो सहनशील हो उसे बोलते हैं सहिष्णु। तो यही आपको याद करके जाना, इस तरह भर दीजिएगा, ये भी दस दस आपका बीस अंक कंप्लीट हो जाएगा। फिर आगे मिलान करने वाला प्रश्न है दस अंक का, कह रहा है सही सही मिलान कीजिए। तो चलिए इसके सभी आपके बुक के चैप्टर है कि कौन चैप्टर किसके बारे में यही पूछा जा रहा है। तो ऐसे ऐसे जो आपका चैप्टर है वो क्या है, तो कहिएगा एकांकी है। तो यहाँ पे देखिए एकांकी दिया गया है, तो यहाँ पे आप मिलान कर दीजिएगा, आपको प्रश्न पे ही बनाना है एग्जाम में भी। फिर आपसे दूसरा नंबर पे दिया गया है कि हुएन त्सांग की भारत यात्रा, आप समझ पा रहे हैं ऐसे ऐसे क्या है एकांकी है जो आपके हिंदी का बुक शुरू हो रहा है तो शुरू में ही जहाँ पे पाठ का नाम, राइटर का नाम, उसका विधा दिया गया है। ऐसे प्रश्न आपको हर क्लास में मिलेगा, सेवेंथ एट नाइन्थ टेंथ सभी क्लास में। तो ऐसे ऐसे एकांकी है। फिर हुएन त्सांग की भारत यात्रा, तो उनकी यात्रा वृत्तांत है, तो यहाँ पे हम लोग मिला देंगे। फिर कह रहा है पुष्प की अभिलाषा, तो एक कविता है, अभी ऊपर हम लोग पढ़े थे। आगे देखिए कह रहा है आर्यभट्ट, तो आर्यभट्ट की जीवनी लिखा गया, तो ये जीवनी है। बचपन के दिन, तो ये संस्मरण है बिल्कुल, तो यहाँ पे इस तरह मिलान कर दीजिएगा, दस अंक भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, चौथे नंबर प्रश्न की बात करते हैं। अब आपसे पूछा जा रहा है लिखने वाला प्रश्न, इसका उत्तर आपको पूरा यहां से लेकर यहां तक पचास शब्द में देना है। मैं इसका उत्तर अभी लिखाऊंगा आपको। करा निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर पचास शब्द में दे, दो प्रश्न का उत्तर लिखना है, दस अंक मिलेगा। करा साइकिल का आपके जीवन में क्या महत्व है, तो देखिए साइकिल वाला चैप्टर से, लेकिन चैप्टर से प्रश्न नहीं करा आपके जीवन में क्या महत्व है, तो इसका उत्तर आप लिख सकते हैं कि साइकिल से आपका क्या महत्व है। फिलहाल मैं उत्तर लिखा दे रहा हूं, अगर आपको कुछ नहीं आता होगा तो ये उत्तर याद करके या तैयार करके जाइएगा। इसी तरह आपको उत्तर लिखना है कि ये पूरा पचास से ज्यादा शब्द है, इतना आप लिखेंगे तभी आपको पांच अंक का एक प्रश्न मिलेगा। कह रहा है साइकिल का हमारे जीवन में अनेकों महत्व है, जैसे कि साइकिल से हम आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा सकते हैं, वह भी बिना किसी खर्च के।
साइकिल से रोड दुर्घटना की संभावना भी कम रहता है, पर्यावरण प्रदूषण भी नहीं होता है। इसके साथ साथ साइकिल चलाना हमारे स्वास्थ्य के लिए भी लाभदायक है। इन सभी महत्व को देखते हुए हमें प्रतिदिन साइकिल चलाना चाहिए। तो ये पूरा आप पे बेस्ट प्रश्न था, पूछा गया था साइकिल से आपके जीवन में क्या क्या लाभ है, तो आप कुछ भी लिख सकते हैं, लेकिन एक मैं सही और सटीक उत्तर तैयार कर दिया हूं, इतना आप लिख दीजिएगा, इसका पूरा का पूरा अंक आपको मिल जाएगा। फिर अगला प्रश्न देखिए आपका क्या पूछ रहा है कि अंधविश्वास से आप क्या समझते हैं। ये भी आप अंधविश्वास, रूढ़िवादी विचारधारा, ये सभी आप पढ़े होंगे, तो अंधविश्वास से आप क्या समझते हैं, तो उत्तर पूरा ऐसे ही लिखिएगा, लेकिन आपको मैं नीचे उत्तर तैयार किया हूं ताकि आपको ये समझ में आए कि प्रश्न पे कहां पे उत्तर लिखना है। तो आप पूरा यहां से यहां तक जो मैं उत्तर बता रहा हूं एग्जाम में खूब सुंदर सुंदर राइटिंग में लिख कर आइएगा। उत्तर आपको इसी तरह लिखना है कि अंधविश्वास का शाब्दिक अर्थ होता है आंख मूंद कर विश्वास कर लेना या बिना जाने समझे विश्वास करना। किसी विषय को बिना जाने समझे उस पर विश्वास कर लेना अंधविश्वास कहलाता है। पुरानी रूढ़िवादी विचारना भी अंधविश्वास का ही उदाहरण है। अर्थात अगर हम किसी भी विषय या वस्तु पर बिना उसके बारे में जाने विचारे विश्वास करते हैं तो यही विश्वास अंधविश्वास की श्रेणी में जाता है। अंधविश्वास पूछा था तो आप समझ रहे हैं अंधविश्वास क्या है कि किसी भी विषय के बारे में बिना जाने समझे सोचे विचारे उसकी परंपरा के अनुसार उसको मान लेना, विश्वास कर लेना, वही क्या कहलाता है, अंधविश्वास। तो ये भी आपका चालीस अंक आप बना चुके हैं, पचास अंक का ही प्रश्न पत्र है। अब अगला अंतिम प्रश्न है, करा ये दीर्घोत्तरीय प्रश्न है, करा इसका उत्तर लगभग आपको सौ शब्द में देना है। दो प्रश्न है, करा कि अगर आपको तीन वर मांगने के लिए कहा जाए तो आप क्या मांगेंगे, इसका उत्तर लिखिए या अथवा में दोनों में से किसी एक का उत्तर लिखना है। सुयोधन को नर व्याघ्र क्यों कहा गया है, तो देखिए पहला जो एक क का उत्तर आप लिख सकते हैं या ख का, दोनों में से किसी एक का उत्तर सौ शब्दों में लिखना है। तो पहला का उत्तर तो आप खुद से भी लिख सकते हैं कि अगर आपसे तीन वर मांगने के लिए कहा जाता है, तीन वरदान, तो आप क्या मांगेंगे, तो आप खुद से लिख लीजिएगा। मैं दूसरा का उत्तर लिखा दे रहा हूं, लेकिन ये ध्यान से समझना है, आपको एक ही उत्तर लिखना है, तो इसलिए मैं दूसरा का उत्तर आपको तैयार करा दे रहा हूं। कह रहा है सुयोधन को नर व्याघ्र क्यों कहा गया है, तो इसका उत्तर पूरा देखिए मैं आपके लिए देखिए इतना शानदार पीडीएफ के रूप में, ताकि आपको पढ़ने में कोई दिक्कत ना, मैं तैयार करके आपको डाउनलोड ऑप्शन भी दे रहा हूँ। उसके साथ साथ सभी प्रश्न पत्र अगर आपको चाहिए तो बस आपको वीडियो को लाइक करना है फ्री में, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, उसके साथ साथ इस वीडियो को शेयर करना है जो भी छात्र छात्राएं सेवेंथ का एग्जाम देने वाले हैं उनके पास। ऐसे ही वीडियोज पे अच्छा खासा व्यू जाएगा, हम लोग मैथ का, साइंस का, इंग्लिश का सभी का उपलब्ध करा देंगे ताकि आप तैयार करके जा सकते हैं। तो इसका उत्तर पूरा सौ शब्दों में आपको इसी तरह लिखना है कि शक्ति और क्षमा कविता में कवि रामधारी सिंह दिनकर सुयोधन अर्थात कि दुर्योधन को नर व्याघ्र की संज्ञा देते हैं, क्योंकि वह आदमी होकर भी जानवर जैसा बर्ताव कर रहा था, उसमें मानवता नाम की कोई चीज नहीं थी, इसलिए कवि ने नर व्याघ्र का प्रयोग किया है। सुयोधन अपने ही पांडव भाइयों पर अत्याचार किया, किसी के समझाने पर भी नहीं समझा, भगवान कृष्ण के कहने पर भी पांच ग्राम भी पांडवों को नहीं दिया, पूरे कौरवों के विनाश का कारण बना, इसीलिए कवि ने यहाँ पे क्या है, कवि ने उसे नर व्याघ्र कहकर संबोधित किया है। ऐसे आप लिख देंगे पूरा आपका उत्तर कंप्लीट हो जाएगा। तो अब इसको याद करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है, एक तो वीडियो को अभी समय है तो दो तीन बार, चार बार, पांच बार देखकर इसे याद करके आप जा सकते हैं, या इसको अगर आप पीडीएफ के रूप में पूरा ही आंसर के साथ डाउनलोड करना चाहते हैं तो अभी मैं बता रहा हूं तो ईजिली आप एक क्लिक में लिंक दे रहा हूं, उस लिंक पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। क्लास सेवेंथ के सभी विषय का प्रश्नपत्र उत्तर के साथ जैसे आप पीडीएफ नोट्स डाउनलोड करके पढ़ते हैं वैसे ही डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, अपना मोबाइल का कोई भी ब्राउजर ओपन कीजिए। जैसे मैंने क्रोम ब्राउजर हर मोबाइल में रहता है, वैसे ही आप कोई भी गूगल क्रोम ओपन कर सकते हैं और यहाँ पे आपको सर्च बॉक्स मिल जाएगा। सर्च बॉक्स में आइएगा और एक नाम मैं आपको बता रहा हूं, ऐसे देखिए ए आर यहाँ पे कैरियर पॉइंट ऐसे आपको टाइप करना है और सर्च कर देना है। पूरा आपको लिखा हुआ आ रहा होगा, ऐसे ही टाइप करके सर्च कीजिएगा। सही आप सर्च करेंगे आपके सामने सर्च रिजल्ट आ जाएगा और आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है, जहां पे आपको दिखाई देगा A R career point dot com. Last में आपको क्या देखना है, डॉट कॉम। सिंपल सा आपको डॉट कॉम वाले वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। ऐसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने A R career point dot com official website open हो जाएगा। यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर आपको दिखाया जा रहा है बिहार बोर्ड कक्षा सातवीं का प्रश्न पत्र उत्तर सहित। सिंपल सा आपको इस पोस्ट पे क्लिक कर देना है। आपके सामने क्लास सेवेंथ के एग्जाम के बारे में एक एक जानकारी ओपन हो जाएगा। अगर इतना आप नहीं करना चाहते हैं तो इस वीडियो का आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स समझ रहे हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिएगा, वहां पे मैं इसका लिंक दे दिया, वहां पे आप क्लिक करेंगे सीधे वो आपको यहाँ पे पहुंचा देगा। तो आप तो या तो A R career point dot com search करके आ सकते हैं, या जो मैं लिंक दे दिया हूं सीधे उस लिंक पे क्लिक करके यहाँ पे पहुंच जाइएगा। यहाँ पे पहुंचने पे थोड़ा सा आप नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पे आपके एग्जाम का रूटीन यहाँ पे देखिए सभी चीज जानकारी दिया गया है। यहाँ पे आपको नीचे की तरफ थोड़ा सा बढ़ना है। जैसे ही आप नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो जो आपका 26 मार्च का द्वितीय पाली में सामाजिक विज्ञान का पेपर है उसकी भी हम लोग चर्चा कर चुके हैं। अभी हम लोग आज हिंदी पढ़े हैं तो हिंदी का एग्जाम आपका 29 मार्च के दिन प्रथम पाली में, तो इसकी भी हम लोग चर्चा कर चुके हैं। इसके लिए थोड़ा सा आपको नीचे की तरफ आना है। जैसे आज का जो प्रश्न पत्र हम लोग चर्चा किए उसे डाउनलोड करना है तो हिंदी के सामने जो यहाँ पे डाउनलोड बटन है ध्यान से देख लीजिए, इस पे आप क्लिक कीजिए। देखिए मैंने आपके सामने क्लिक किया और थोड़ा सा वेट कीजिए, आपके इंटरनेट स्पीड पे डिपेंड करेगा। यहाँ पे देखिए डाउनलोड हो चुका है, बोल रहा है कहाँ से इसे आप पढ़ना चाहते हैं तो मैं कोई भी अगर पीडीएफ रीडर ऐप होगा तो वहां पे आप क्लिक कर दीजिएगा। इस तरह आपके सामने देखिए जो मैं प्रश्न पत्र अभी आपको सिखा रहा था वहीं हिंदी का प्रश्न पत्र यहाँ पे उत्तर के साथ यहाँ पे देख रहे हैं सभी उत्तर यहाँ पे टिक किया गया है। यहाँ पे नीचे की तरफ बढ़िएगा तो सब्जेक्टिव का भी उत्तर यहाँ पे देखिए सभी मिल जाएगा। नहीं आप किसी भी विषय का डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम लोग जो जो पढ़ लिए हैं वही डाउनलोड होगा, जैसे हिंदी का हो चुका है, सामाजिक विज्ञान का भी अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो सिंपल सा आपको इस डाउनलोड बटन पे मैं पिछले क्लास में बताया था, जैसे ही आप क्लिक करके थोड़ा सा वेट करेंगे वैसे ही ये डाउनलोड होकर आपसे परमिशन मांगेगा कि कहाँ से इसे पढ़ना चाहते हैं, तो सिंपल सा आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए सामाजिक विज्ञान का क्लास सेवेंथ का यहाँ पे देखिए उत्तर के साथ आपके सामने ओपन हो जाएगा, यहाँ पे देख पा रहे हैं। वीडियो को दो तीन बार देखकर भी याद कर सकते हैं। या आपको पीडीएफ नोट्स की तरह question paper चाहिए तो A R career point dot com website पे आइए, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूं, वहां पे क्लिक करके यहाँ पे पहुंच जाइए। अगर आप सभी विषय का ऐसे ही चाहते हैं क्लासेज और यहाँ पे पीडीएफ तो इसके लिए आपको क्लास को लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है और नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि अगला प्रश्न पत्र आप किस सब्जेक्ट का चाहते हैं, उसकी चर्चा हम लोग करेंगे। तब तक के लिए इसे याद कीजिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।